नमस्कार दोस्तों, SN Sharma motivational speaker channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, ये 5 मिनट का video आपकी जिंदगी बदलने का दमखम रखता है। हर रोज आप इस video को सुन सकते हैं। यदि आप कहीं रोज मोटिवेशन चाहते हैं तो मेरी चैनल का एक video, कोई भी video आप आंख मीच करके video खोल लीजिएगा और उसको सुनिएगा। पूरे दिन आप मोटिवेट रहेंगे, चाहे वो किसी भी बिजनेस से संबंधित video हो, क्योंकि मैं मोटिवेशन की वो टिप्स देता हूं जो आपके दादाजी परदादाजी दिया करते थे। मैं मोटिवेशन की वो सच्चाइयां बताता हूं आपको जो कोई नहीं बताता। मैं मोटिवेशन की वो तरीके बताता हूं आपको जो पुराने पीढ़ियों से चले आ रहे हैं, मगर उनमें मॉडिफिकेशन करने का जरूरत है। परिवार के हर सदस्य को आप ये video दिखा सकते हैं। मेरा ये video पिता है आप तो पुत्र को सुना सकते हैं, पुत्र है तो पिता को सुना सकते हैं, पत्नी है तो पति को बता सकती हैं कि ये video जरूर देखिएगा आप, और पति है तो पत्नी को बता सकते हैं, दादा है तो पोते को बता सकते हैं, और पोते हैं तो अपने दादाजी को दिखाइए कि देखिए ये एक शर्मा जी बोल रहे हैं और उन्होंने कितनी अच्छी बातें की हैं। आइए आज मैं आपको वो बातें बताता हूं जो शायद ही आपको किसी ने बताई हो। teen Tarah Ke Log murkh Logon की गिनती में आते हैं। समझदार लोगों को आपने खूब देखा होगा, मगर आपने मूर्ख लोगों को देखा जरूर है, मगर वो कौन कौन सी मूर्खता करते हैं ये आपने नोटिस नहीं किया होगा। अलग अलग लोग अलग अलग तरह की मूर्खता करते हैं। कुछ लोग जो आपकी नजर में समझदार हैं वो भी ऐसी मूर्खता करते हैं, और कुछ लोग अपने आप को 30 मार खां बोलते हैं वो भी ऐसी मूर्खता करते हैं। वो teen Tarah Ke Log कौन कौन से हो सकते हैं? पहला, जो रास्ते चलते हुए खाता है, भोजन ले लिया हाथ में और खाता चल रहा है। मैं एक बार कहीं जा रहा था, रास्ते में मुझे एक पंडित जी मिल गए। बुरा मत माना, वो पंडित ब्राह्मण थे और पेशे से पंडिताई का काम करते थे। उन्होंने हाथ में चने ले रखे थे और मेरे को कहा लीजिए। मैंने कहा क्या है? कि चने हैं। तो मैंने कहा रास्ते चलते खा रहे हो? बोले वक्त नहीं मिला इसलिए मैंने सोचा एक मुट्ठी चने चाप लेते हैं और फिर पानी पी लेंगे तो दिन भर थोड़ा सा कुछ रहेगा। तो मैंने उनको एक कहानी सुनाई कि एक बार अकबर और बीरबल, अकबर के दरबार में बीरबल एक मंत्री हुआ करते थे। वो उन्होंने अकबर की मिसेज ने उनको बुलाया, यानी यूं कह सकते हैं रानी साहिबा ने या अकबर के मैडम ने उनको बुलाया कि आपसे कुछ गुफ्तगू करनी है, आप मेरे रनवास में आइए या महल में आइए। जब अकबर की मिसेज और बीरबल दोनों बात कर रहे थे, तो अकबर को कुछ अटपटा लगा कि ये क्या बातें कर रहे हैं, चलो मैं चुपके से जाके सुनता हूँ। तो वो धीरे धीरे रणवास में गए और चुपके से जाके उनके पीठ के पीछे खड़े हो गए। मगर अकबर तो बहुत ही समझदार थे, उन्होंने आसा पासा का वो नजर रखते थे, तो उन्होंने समझ में आ गया कि महाराजा आ गए हैं। तो उन्होंने बात वैसे ही जारी रखी, क्योंकि राजकाज की चर्चा थी और कोई अलग से बात नहीं थी। वो जानना चाहते थे कि अपने राजकाज में क्या हो रहा है। तो थोड़ी देर बाद में अकबर की मिसेज ने देखा कि कोई अपनी बात सुन रहा है, तो उन्होंने पीछे मुड़कर देखा, तो उन्होंने कहा आ मूर्ख बैठ। क्या कहा? बादशाह सलामत को कहा आ मूर्ख बैठ, अरे मूर्ख आओ बैठो। अब बादशाह को ये बात कैसे बर्दाश्त होती, तो बादशाह महल की सीढ़ियां नीचे उतर गए और जाकर के अपनी क्या कहते हैं वो संसद में या सभा में जाकर के सबको सभा बुला ली और हर एक जो भी आता है उसको कहता है आ मूर्ख बैठ, आओ मूर्ख बैठो। और सारे जो नवरत्न थे अकबर के दरबार में, नवरत्न बताए जाते हैं, तो उन नवरत्नों में से सारे के सारे आठ रत्न आ गए। और नौवां रत्न जब आया तो उनको यानी बीरबल को भी उन्होंने कहा कि आ मूर्ख बैठ। तो बीरबल ने एक दोहा कहा था, मुझे पूरा तो याद नहीं है, हो सकता है संस्कृत में है, मैं अशुद्ध बोल जाऊं, आप थोड़ा उसको सुधार लीजिएगा यदि जानते हो तो, कि खादन गच्छामि, खाते हुए जो चलता है, हसन पीवंती, हंसते हुए जो पीता है, और दो की गुप्त बातों में तीसरा आदमी जाकर के चुपके से सुनता है, हे राजन वो मूर्ख होता है। मैं मूर्ख किम कारणम अहम मूर्ख है, किस कारण से मैं मूर्ख हूं। और बादशाह को बात समझ में आ गई, बादशाह ने कान पकड़ा, बोले मैं मूर्ख हूं। बोले कैसे? बोले आप लोग दोनों बातें कर रहे थे और मैं चुपके से जाकर के सुन रहा था और इसीलिए मैं मूर्ख हूं। तो दोस्तों, यदि ये तीन कारण, ये teen baten, ये तीन तरह के काम यदि आप अभी भी कर रहे हैं तो इनमें सुधार कीजिए। बहुत से लोगों को मैंने देखा है अपने बिजनेस पॉइंट पे बैठे रहते हैं और दूसरे बिजनेस की बातें करते रहते हैं। बहुत से लोगों ने वो जब भी फ्री होते हैं पूरे अपने जो कर्मचारी हैं उनको बैठा लेते हैं, सामने वाला ये करता है, पड़ोसी वो करता है, अपने पीठ वाला ये करता है, वो करता है, तुम संभल के रहना। ये नहीं सोचते वो कि अपन वो बातें करें जो उनकी प्रोग्रेस की हैं। सामने वाला प्रोग्रेस क्यों कर रहा है, इस विषय पर चर्चा होनी थी, मगर सामने वाले की बुराई की जा रही है। आपके पीठ पीछे वाला आदमी किस तरह तरक्की कर रहा है, चर्चा इस पे होनी चाहिए थी, मगर चर्चा दूसरे विषय पर हो रही है। आपके बाजू वाला कर्मचारी है, वो अपने कर्मचारियों को कैसे मोटिवेट करता है, कैसे उनको दिन दिन उनके कर्मचारी तक वो क्या कहना चाहिए, तरक्की कर रहे हैं, प्रोग्रेस कर रहे हैं, दुकान की प्रोग्रेस हो रही है, कर्मचारियों की प्रोग्रेस हो रही है। जो कर्मचारी साइकिल से आते थे <coughs> सॉरी, आज वो स्कूटर से आने लग गए। बात ये सोचनी चाहिए थी ये स्कूटर कर्मचारियों को कंपनी ने दिलवाया है या बॉस ने दिलवाया है या स्वयं के पैसे से लाए हैं। यदि स्वयं के पैसे से लाए हैं तो उनकी सैलरी बढ़ी है, सैलरी बढ़ी है, it means उनकी कंपनी ने प्रोग्रेस किया है, और प्रोग्रेस किया है तो सेठ ने भी अच्छा कमाया है। नजर उस पर नहीं जाती है लोगों को, दूसरों की चुगली करने में जाती है। और जो लोग चुगली करते रहते हैं बिजनेस पॉइंट पर बैठ करके, केवल और केवल काम की बातें होनी चाहिए, काम में कैसे सुधार होना चाहिए, काम में कहाँ वो खर्चे हैं जिनको अपन को अवॉइड कर सकते हैं, हटाने चाहिए, काम में अपने बिजनेस में कौन से वो खर्चे हैं जिनको अपन एक्सटेंड कर सकते हैं। इस साल वक्त थोड़ा सा डाउनफॉल चल रहा है, प्रोग्रेस कम है कंपनी की, तो इस साल क्या उन खर्चों को बचा सकते हैं। यदि हम उन खर्चों में कटौती करते हैं तो क्या नुकसान होगा, और यदि उन खर्चों को यथावत रखते हैं तो क्या नुकसान होगा। इसके अलावा वो कौन से नए खर्चे अपने को शुरू करने चाहिए जिनसे अपनी कंपनी दिन प्रतिदिन तरक्की करे। इन बातों पे चर्चा होनी चाहिए। और चर्चा होती है कि पड़ोसी क्या करता है, पड़ोसी में क्या क्या कमियां हैं, वो गुस्सैल है, वो ये है, वो ये वो है, और अपने बारे में कुछ सोचते ही नहीं। यदि ऐसे आप में तीन ऐब हैं तो मैं कहूंगा इन ऐबों को सुधार लीजिए। ये teen Tarah Ke Log मूर्ख लोगों की गिनती में आते हैं। क्या आप में भी ये कमियां हैं? निसंकोच बताइए, कोई डरने की जरूरत नहीं है, कोई संकोच करने की जरूरत नहीं है। बहुत से लोगों में होते हैं, और जो बताता है उसी की कमियां सुधरती हैं। जो अपनी कमियों को छुपा के रखता है उसकी कमियां और ज्यादा तीव्र होती रहती हैं। सिगरेट पीने वाला आदमी एक बार चुपके से सिगरेट पीता है। आजकल धूम्रपान मना है, और मैं भी आपको कहूंगा कि मत पीजिए, मत पीजिए, मत कीजिए। मगर मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं कि एक आदमी एक होटल के सामने खड़ा था और होटल वाला चैन स्मोकर था। होटल के काउंटर पर बैठा था, वो चैन स्मोकर था।
उसने कहा, काफ़ी देर से वो देख रहा था, उसने कैलकुलेशन लगाया, इतनी मिनट में इतनी सिगरेट पी गया, एक सिगरेट के इतने रुपए लगते हैं, 20 साल में इतने रुपए हो जाते हैं और 100 साल में इतने रुपए हो जाते हैं। दोस्तों, वो आदमी उसके पास जाकर के कहता है, जो आदमी को बर्दाश्त नहीं होती वो कहता है मेरी तरह से, उसने जाकर के कहा, अरे मूर्ख, तूने इतनी मिनट में इतनी सिगरेट पी ली और ये पैसा तुम बचाते तो 100 साल बाद में ये रुपए इतने होते। तो उसने कहा, आप चिंता मत कीजिए, आप अपना काम कीजिए, मैं उस समय भी करोड़पति था जब सिगरेट पीना शुरू किया था और आज भी मैं करोड़पति हूँ, मुझे चिंता नहीं है। ऐसे लोगों को, मूर्ख लोगों को समझाने से कोई फायदा नहीं होता है। नमस्कार।